पूर्वी सिंग्भूम जिले के सूर्दा माइंस का लीज नवी करण नहीं होने से मजदूरों को बैठा दिया गया है और इस कारण पिछले 11 माह से मजदूर बेरोजगार बैठे हुए हैं आर्थिक कारणों से 15 की मौत भी हो गई है इसलिए मजदूरों ने अपना आंदोलन तेज कर दिया है रिपोर्ट देखें गार्चिला के हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेट ने 15 महिने से अपने मजदूरों को बैठा दिया है इस कंपनी का लीज नवी करण नहीं हो पाया माइंस ने 15 लोगों को हटा भी दिया है इसलिए करमचारी आंदोलन कर रहे हैं औरोंने एसेंशल काम बंद कर दिया जिससे खदान में पानी भरना शुरू हो गया है मजदूरों काई परतिनिधी मंडल शुर्दा माइस डीजीम मिस्टर डीके सिर्वास्तों से मुलकात करम ने एक शुत्री कारिकरम एक शुत्री मांग पत्र उनको शोपा था जिसमा हमारा मांग था कि यहां पे कारेरत 12-1300-1500 जो भी मजदूर है जो एक दिंग आप उनको कारी दे रहे उनको एक सम्मान जनक रोजगार देने के बिवस्थाप प्रबंदंगे द्वारा करवाएं अन्यता मजदूर जो आंदूलंग करने के लिए बात दे हुँँँदूर लीजनवी करण के लिए हस्ताक्षर अभ्यान चला रहे जिससे मुख्यमंतिक को भेजा ज से बंद हैं ऐसे में आर्थिक परिस्थिती बहुत ही हम लोगों का खराब है खाने तक के लिए बहुत मेहनत करना बढ़ता इधर उदर से बड़ी मुश्किल से चल रहा था आंदोलन जारी है मजदू चनडबद आंदोलन कर रहे हैं खदान का काम ठप है ऐसे में से ततकाल नवी करन की जरुत है ताकि लोगों की बेरुजगारी दूर हो और उनके जिन्दगी फिल से पट्री पर लोट आए न्यूस इलेवन भारत कली घाट्शिला से प्रभंजन की रिपूर्ट पंदरा महिने से बेरोजगार बैठे ही है मजदूर सूर्दा माइन्स में मजदूरों का आंदोलन्तों यजद हो गया है मजदूरों ने असोसियेशन का काम बंद कर दिया है काम बंद होने से खदान में पानी भर रहा है खदान का नहीं हुआ लीजनवी करण 15 महीने से बेरोजगार बैठे है ये मजदूर और अब आर्थिक कारणों से 15 की मौत भी हो गई है सूर्दा माइस में मजदूरों का अंदोलन तेज हो गया है मजदूरों ने असंशिल काम बंद करा दिया है जिसके वज़े से पानी भर रहा है खदान में